हां जी ट्वेल्थ क्लास बेटा वेलकम अगें जी तो यार वेव आप्टिक्स में इंटरफ्रेंस अपना कवर अप हुआ उसको कवर अप करने के बाद कुछ नुमेरिकल करने के बाद अब हम चलते हैं अपने नेक्स टॉपिक पर जो की है जी डैफ्रेक्शन ओफ लाइट त अपने पास बेसिकली इसके फोर पार्ट्स थे फर्स पार्ट्स हुजन्स प्रिंसिपल यानि हाइजन्स प्रिंसिपल इसकेंड पार्ट बेड़ा इसका इंटर्फिरेंस वाला है या था और अगला पार्ट इसका जो अभी हमने स्टार्ट करना है या कर दिया डैफ्रेक्शन ओफ लाइट और लास्ट ली फिर बिटा क्या होगा पॉलराइजेशन ओफ लाइट तो जी कितने टॉपिक हाइजन प्रिंसिपल जिसमें वेफ्रेंट हाइजन प्रिंसिपल एक्सेक्टर हमने किया उसके बाद बेटा इंटर्फिरेंस हो गया काफी लंबा चोड़ा निकला फिर डैफ्रेक्शन और फिर पॉलराइजेशन फि एक्सप्लेइन नहीं कर पाई थी इसलिए हमें किसकी जरोट पड़ गई वेव उप्टिस की जरोट पड़ गई जिसमें हमने वेव को वेव ही माना स्टेट लाइन में चलने वाली नहीं बकायता अपनी वेव प्रॉपर्टीज शो करनी वाली तो जैसे इंटर्फिरेंस ए प्योरली वेव फिनॉमिना है हर टाइप की वेव साउंड वेव भी डाइफरेक्ट करती है कोई और टाइप की वेव होंगी एक्स रेज गामा रेज जो दिख्ती भी नहीं है वो भी क्या करती होंगी डाइफरेक्ट करती होंगी ऐसे लाइट भी वेव है तो ये भी डाइ वेव फिनोमेना मडला हर तरह की वेव को डैफरेक्शन करनी ही करनी है अब पहले तो एक डैफरेक्शन की डैफरेक्शन लिखवा देता हूं ठीक है उसके बाद इसकी तोड़ी सी क्या करेंगे explanation कर देंगे introduction हो जाएगी उसके बार फिर हम main part की और जिसमें कुछ mathematical numerical type चीज़ी भी आजाएगी बढ़ चलेंगे तो देखते हैं situation हमें किस तरफ लेकर जाती है फिलहाल बेटा diffraction अपना अगला topic है हमने बड़ा purely wave phenomenon है light भी wave है तो diffraction तो फिर हमें study करना ही चाहिए अच्छा यह ray optics से explain नहीं होता भाई diffraction ray optics से explain नहीं होता यह मानते हो कि light travel in a straight line diffraction वैसे ही explain नहीं होता light travel in a straight line को तो यह काट रहा है कि ना जी straight line में light travel नहीं करती bend भी कर जाती है so अगर मैं diffraction की बटा definition लिखूँ तो मैं लिखूँगा diffraction is the phenomenon according to which light bends at sharp edges bending of light को क्या कहते है यार diffraction कहते है मैं बोल रहा हूँ इससे पहले हम यह मानते थे light travels in a straight line सीधी चलती है bend नहीं करती लेकिन diffraction ऐसा फिनोमन है जो ही शो कर रहा है कि light bend कर जाती है भाई वो straight line में travel नहीं करती है बेंड कर जाती है तब ही हमें मानना पड़ गया कि प्योर वे भी मानो यहां रे वान के बात नहीं बनेगी तो वाट इस diffraction यार diffraction is bending of light it is bending of light it is bending of light at sharp edges अब इस sharp edges वाली बात भी करेंगे explain फिलहाल यह definition कर अठ्टा मारो कि इस bending of light at the sharp edges जैसे हमने कभी बोला कि भाईया वेब फ्रंट समझाएंगे लेकिन वेब फ्रंट की definition को रटो ना exam में तो लिखनी पड़ेगी ना कि इस locus of all those points which are vibrating in same phase फिलहाल ने वोला interference भाई समझाएंगे लेकिन कम से कम definition तो रट कि interference of light is redistribution of light energy when light from two different sources interfere with इस अठ्टा वैसे भाई diffraction भी समझाएंगे लेकिन definition तो याद कर कि इस bending of light at sharp edges अब कहानी क्या है एक तो example से discuss करते हैं मान लेते हैं ये screen है और कोई source of light है अपने पास ये मान ले screen है यहाँ पर source of light है ठीक है जी अब ये source of light है जी इसके सामने हमने एक थोटी सी opening रख दी कि यहाँ से light जा सकती है ठीक है नहीं तो इसको बोलते है aperture अगर हमने रस्ता रख दिया न light को पास करने के लिए तो फिर optics में इसके लिए क्या word यूज किया जाता है aperture यूज किया जाता है जितने portion से light enter कर सकती है ओके यहाँ फिर situation दूसरी ले लो ये फिर भही screen है मेरे भाई और हमने ये source of light है इस बार इसके सामने aperture नहीं हमने लग दिया एक obstacle ये aperture है मेरे भाई ये AB से light pass हो सकती है aperture हो गया और ये वाला AB यहाँ से light pass नहीं हो सकती उपर खा लिए बीच में क्या है obstacle हो गया ठीक है ये ये वाला aperture कहलाएगा मतलब जहां से light जाएगी और ये AB जो है obstacle कहलाएगा ठीक है जी? अब आप सोचो कि light कैसे पहुंचे की भाई अगर मैं यहाँ से बात करता हूँ तो यहाँ से light ऐसे करके straight line की हिसाब से अगर चलेगी तो light को इतने portion में होना चाहिए क्योंकि यहाँ पे पहुंच रिया light इतने portion में light को होना चाहिए और इसके उपर complete क्या होनी चाहिए darkness होनी चाहिए यानि की complete क्या होनी चाहिए shadow होनी चाहिए ठीक है जी? उपर shadow होनी चाहिए और बीच में screen पर totally क्या होनी चाहिए भाई? light होनी चाहिए होगी भी ऐसे इस case में देख ले अगर मैं इसके इसकी बात करूँ तो यहां से light चली ऐसे ठीक है जी उपर वाले को अलग कर देती है अब अगर बटा इसमें देखती है तो इसमें क्या होगा light जो है इस portion में नहीं पहुंच सकती क्योंकि आगे क्या था obstacle था light पहुंची इससे उपर उपर वाले area में तो screen पे light होगी यहां पे भी light होगी यहां क्या होनी चाहिए complete darkness होनी चाहिए ठीक है यह geometrical shadow का region है इदर यह geometrical shadow का region है तो यहां पे light होनी चाहिए screen पर और इस जगह पे क्या होनी चाहिए complete darkness होनी चाहिए देख भई ऐसे ही होता है ऐसा ही होता है यहां पर light आती है यहां पे darkness होती है यहां पर light नहीं आती है यहां पे brightness होती है यहां complete darkness होती है ऐसे ही होता है खेर लेकिन अगर जाते ध्यान से देखो तो इस पोर्शन में भी थोड़ी बहुत लाइट देखो पहुँचती है, मानलो एक स्क्रीन है स्क्रीन पर आपने इस जगह पर कुछ लिख रखा है इस जगह पर कुछ लिख रखा है लिख रखा है, अगर भाई उस पर लाइट पड़ेगी नहीं, बिल्कूल कम्प्लीट डार्कनेस होगी तो देखो पड़ा नहीं जाएगा वहाँ क्या लिखा हुआ है, हम दे रहे हैं, कैसे पड़ोगे लेकिन आप ऐसी सिचुएशन क्रिएट करो जिस पोर्शन में लाइट नहीं पहुंच रही थी, वहाँ पर तुमने कुछ लिखा हुआ है अगर तो आप यह स्विच करते हैं, आफ स्विच आफ कर दिया, दे रहा है कमरे में, रात कटा ही में तो अगर आपने स्विच आफ किया तो तो देख, यहाँ पे भी लाइट नहीं होगी, यहाँ पे भी लाइट नहीं होगी लेकिन मेरे भाई जो यहाँ पर लिखा है ना तुने उसको भी पढ़ने के काबिल तू हो जाएगा अब उसको पढ़ने के काबिल तू हो जाएगा मतलब वहां तक कुछ तो लाइट पहुंचती है बहुत बढ़िया से नहीं पढ़ेगी उस पर लाइट लेकिन ऐसा भी नहीं है कि यहाँ पर घुप अंदेरा होगा और वो जो लिखा है हमने वो पढ़ा ही नहीं जाएगा I mean to say कि बाई रोल स्टेट लाइन के हिसाब से यहाँ पर घुप अंदेरा होना चाहिए यहाँ पर लिखिवी चीज बिल्कुल भी दिखनी नहीं चाहिए लेकिन भाई ऐसी सिचुएशन क्रेट करकर जहाँ पर लाइट सिर्फ इस पॉर्शन में पहुँचनी चाहिए थी यहाँ पर लिखिवी चीज भी विजिबल थोड़ी थोड़ी जी हो जाती है मतलब एक्जक्ली नहीं होती बिल्कुल है चमकती नहीं है लेकिन फिर भी विजिबल हो जाती है उस पर लाइट डाल दोगे तो बहुत बढ़िया पड़ी जाएगी लेकिन नहीं भी डालोगे तो भी यहाँ तक थोड़ी बहुत लाइट पहुंचती है इसका मतलब यह स्ट्रेट वाले लाइन वाला जो रूल है वो थोड़ा सा यहां क्या होता है disturb होता है fail होता है ऐसे यहां करके देख ले यह obstacle है यहां लिख ले screen पे तुझे पता light यहां तक पहुंचेगी और यहां पे complete क्या होनी चीए darkness होनी चीए यहां पे edges पे थोड़ा सा लिख ले थोड़ा सा बीच में भी लिख ले तो what you will observe कि ऐसी situation में ठीक है यहां light आएगी यहां अधेरा सा ही है लेकिन घुप अधेरा नहीं बचेगा थोड़ी बहुती light इस portion में भी पहुंचेगी इस entering of light into the region of geometrical shadow is called diffraction यह बड़ी simple भाशा न बोला bending of light at sharp edges भईया तुम simple भाशा में याद करो bending of light at sharp edges is called diffraction of light लेकिन अभी अभी मैंने थोड़ीछी complicated भाशा में बोल दिया कि इस entering of light rays into the region of geometrical shadow जहां geometrical shadow होनी चाहेती वहां पर light rays का enter कर जाना diffraction है जहां पर geometrical shadow होनी चाहेती वहां पर light rays का enter कर जाना ही diffraction है होता क्या है कि यह edge है edge edge पर light क्या कर जाती है bend कर जाती है अच्छा हम थोड़ी जिर में study करेंगे कि light edges पर ही bend करती है बढ़िया बढ़िया तरीके से edges पर bend करती है तो जाना तो इसको इसी region में चाहिए था लेकिन यहां पर edge पर जब light पढ़ती है तो मेरे भाई वो bend हो जाती है ठीक है जी तो जहां पर उसको नहीं भी पहुँच रहा है जिस region में वहां पर भी वो पहुँच थी है थोड़ी बहुत पूरी नहीं पहुँच थी भाई थोड़ी बहुत पहुँच थी है तो इस bending of light at the sharp edges इसकार diffraction A-B- तक light पहुँच नहीं चाहिए थी A-से उपर भी पहुँच रही है थोड़ा नीचे भी पहुँच रही है यह जो लाल वाली है यह diffracted light है bending of light at the edges मैं बार बार बोड़ रहा हूँ sharp edge पे ही क्यों diffract होगी वो discuss होगा भी फिलहल अब यहाँ पर देख उपर जाना था इसने लेकिन इस region में भी पहुँच ती है क्योंकि edge पर यह क्या हो जाती है diffract हो जाती है ठीक है जी edges पर यह क्या हो जाती है diffract हो जाती है इसलिए थोड़ी बहुती इधर भी पहुँच जाएगी थोड़ी बहुती यहाँ थोड़ी जादा diffraction होगी यहाँ बहुत एकादी रही पहुचेगी लेकिन बस पहुचती है this diffraction of light at sharp edges sorry this bending of light at sharp edges is termed as diffraction ऐसा होता है इसी को diffraction कहते हैं अब अगली बात की sharp edge sharp edge क्या लगा रखा है bending of light तो ठीक है समझ में लग रहा है लेकिन sharp edge का क्या चक्कर है अब इसमें point ही बना देंगे हम अपना अगला एक point लिखना कि essential condition for diffraction to occur diffraction होने के लिए या कहलो diffraction को बढ़िया तरीके से होने के लिए essential condition क्या है ठीक है रही तो सबसे पहली बात हमने diffraction के क्या कर ली definition कर ली अब अगली बात हमने करनी है point है भाई अगला आपका essential condition condition for diffraction to occur largely यहां कहलो dominantly dominantly मरलब अच्छी खासी डाफ diffraction हो बढ़िया diffraction हो मरलब दिखे diffraction होती हुए लगे कि हाँ diffraction हुई है उसके लिए condition है यार एक note करना यह होगए essential condition क्या है अब इसमें मैं अंसर दे रहा हुँ इसका जैसे question होगा यह essential condition for diffraction to occur dominantly या कई बर लिखा होता है to occur ही लिखा होता है लेकिन condition match ना हो to diffraction बहुत negligible से होती है condition match हो जाए तो बहुत बढ़िया होती है to condition है कि जी for diffraction to occur dominantly track record रहा हुआ इसका अंसर size of the obstacle या aperture देखे हैं एज दोनों की बनेगी obstacle की बनेगी aperture की बनेगी यह obstacle वाला केस था उसमें अंदर geometrical shadow अंदर की और diffract होके आती है यह aperture वाले केस में बाहर geometrical shadow बाहर की और diffract हो जाती है दोनों केस में होती है तो हमने बोला कि essential condition है कि size of the obstacle या aperture should be comparable to the wavelength of the diffracting वेव साइज अब तो अब्स्टेकल या अपर्चर जो है वो क्या होना चाहिए वेवलेंद के कमपेरेबल होना चाहिए देख इक्वल बोलने की शुरुत नहीं है इक्वल हो जाएगा तो मज़ी ही आ रहेंगे बहुत बढ़िया डाइफ्रेक्शन हो जाएगी लेकिन हर बार इक्वल नहीं हो पाएगा ना कमपेरेबल का मतलब अगर अपर्चर का साइज मीटर्स में है तो वेवलेंद भी मीटर्स में हो तो बढ़िया डाइफ्रेक्शन होगी या उल्टा लगा ले अगर वेवलेंद आफ तो भही diffraction observe नहीं होनी है, बहुत कम होनी है, observe भी नहीं होनी है, अगर obstacle centimeter में, wavelength भी centimeter में, बढ़िया, अब ज़रूरी नहीं है, 5-5 centimeter ही हो, मैंने बोला, order same होना चाहिए, comparable होनी चाहिए, एक 5 centimeter, तुसी 7 centimeter चलेगा, order same होना चाहिए, तो size of the obstacle यह अपर्चर शुड भी comparable to, इसको decent note कर ले चल साइज को, शुड भी comparable to wavelength of the diffracting wave, यानि कि जो size of the obstacle यह अपर्चर है, it शुड भी comparable to wavelength, ओके जी, यह essential condition है, याद रहनी चाहिए, number one, definition याद होनी चाहिए, number one, definition याद होनी चाहिए, number two, यह essential condition भी याद होनी चाहिए, अब अगली बास सुन ले, अगली बास यह है, कि जो हमारी visible light है, visible light, भाई यार, उसकी जो wavelength है, वो 400 से 700 nanometer होती है, visible light की wavelength, 400 से 700 nanometer, अब यह nano में, 10s to power minus, 9 है, 9 है, 10s to power minus, 9 है, 2-0 अगर तू हटा भी दे, तो overall इसका order 10s to power minus 7 meter बन रहा है, 10s to power minus 7 भी, micro से भी क्या हो गया, छोटा हो गया, वैसे इसको nano ही बोलते हैं, तो भही, अगर wavelength of light 10 is power minus 7 meter के order की है, तो size of the obstacle भी, micrometer, nanometer के order का होगा, तो wavelength बढ़िया से diffract करेगी, तो wave बढ़िया से diffract करेगी, क्योंकि condition तभी match करेगी, तब ही हम कह रहे हैं, light की diffraction, बड़े बड़े obstacles से नहीं होती, सारे obstacles से नहीं होगी, इसकी जो sharp edge है न, sharp edge, किसी भी obstacle की edge पे, जब light पड़ेगी, तो जो edge है न, edge, उसका order हम, ये nanometer, micrometer के size का मान सकते हैं, वहां से diffraction बढ़िया होती है, इसलिए हमने बोला है, कि diffraction is bending of light, हमने specially light शब्द यूज़ कर लिया, कि it is bending of light, जब light यूज़ कर लिया, तो इसकी wavelength तो, 10Spa-9 meter के order की है, इसलिए फिर हमने, यहां पे क्या word यूज़ करना है, sharp edge, यानि 10Spa-7 से 9 का order होगा, तो light की diffraction बढ़िया, observe होगी, day-to-day life में, जो obstacles के size है, day-to-day life की बात कर रहा हूँ, वो meter centimeter में है, यानि कि wavelength 10Spa-7 to minus 9 चल रही है, जो obstacle के size है, day-to-day life में, obstacle या purchase के, वो centimeters, यानि 10Spa-2 या meters में चल रही है, condition बढ़िया से match होती नहीं है, इसलिए day-to-day life में diffraction को बहुत ज़्यादा होती नहीं है, बहुत कम होती है, इसलिए फिर day-to-day life में हम diffraction effect को ignore कर कर चलते हैं, और मान लेते हैं, कि light travels in a straight line, तभी हम मान लेते हैं, light travel in a straight line, पूरी ray optics के हिसाब से ray मान कर बोलते हो, चलता रहता है, क्योंकि, day-to-day life में, light की को diffraction इतनी ज़्यादा होती नहीं है, मैंने बोला था, यहाँ पर अगर तो कुछ लिख लेगा, तो तो थोड़ा-थोड़ा उसको पढ़ लेगा, मतलब थोड़ी बहुती light वहाँ तक पहुँच रही है, लेकिन, इतनी ज़्यादा diffraction नहीं हो जानी, कि बस पूरए तरह किसी पढ़ लेगा तू, थोड़ी से light पहुचेगी, अंदाजा लग जाएगा, कहने का मतलब, day-to-day life में, light की diffraction को इतनी ज़्यादा होती नहीं है, अगर light की diffraction study करनी है, आपको, तो obstacle के size, या aperture के size, wavelength के order की होने चीए, जो की 10-4-9 तक भी जा रही है, जी, तो definition होगी, condition होगी, condition में हमने एक बात जोड़ दी, कि day-to-day life में condition light के लिए तो देख मैच करती नहीं है, इसलिए day-to-day life में diffraction ज़्यादा होती नहीं है, इसलिए day-to-day light में हम diffraction को ignore कर देते हैं, इसलिए day-to-day life में हम मान लेते हैं कि light travel is a straight line, इसलिए re-optics नहीं मारा काम चलता रहता है, ओके, अब यहाँ पर एक और बात discuss करने वाली है, वो यह है कि जो sound waves हैं, उनके बारे में क्या ख्याल है भाई, कि sound waves बढ़िया से diffract करेंगी या नहीं करेंगी, तो उसके लिए day-to-day life में obstacle का साइज तो वही centimeter to meter मान लेते हैं, अब sound waves की क्या देखती हैं, wavelength चेक करते हैं कि sound waves की wavelength कितनी कहें, उसके हिसाब से फिर पता लगेगा, कि diffraction बढ़िया से होगी sound waves की या नहीं होगी, इसको मिटा देते हैं चल, light वाली बात को एक बार खत्म करते हैं, sound waves की बात पर आते हैं, तो पड़िए sound waves के बारे में अगर आप याद करो, बच्पन से पड़ते आ रहे हो, कि जी जो sound waves होती है, उनकी जो frequency होती है, वो होती है, 20 hertz to 20,000 hertz, audible range है न जो sound wave की frequency तो उपर भी चले जाएगी, नीचे भी चले जाएगी, क्योंकि बटा जो ultrasonic और infrasonic सुना होगा, वो सब sound wave है, लेकिन जो audible part है उसका, audible जो हमें सुनता है, जो audible sound है यार, उसकी frequency range कितनी है, 20 hertz to 20,000 hertz, 20 hertz से 20,000 hertz तक, अच्छा जो speed of sound है, वो हम लोग 330 meter per second, in air मानते हैं, normal temperature पर, कहीं कहीं पर कभी कभी ख़र, 340 भी मिलती हैं, बागी कोशन में दिया हो, तो उसके हिसाब से होता है, 340, 333 लेकिन 330 अगर कुछ न दिया हो तो 330 लेकर कर देते होते हैं, मैं इसको अभी भी मैं 300 लेकर कर दूँगा, इसको और राउंड ओफ कर देता हूं, भाया, करना नहीं है, वो तो अभी मुझे बस order चीन है, अंदाज आज आजीए बस, वेवलेंथ का, वेवलेंथ निकाल रहा हूं मैं, साउंड वेव की, तो अब मुझे वेवलेंथ का, बस अप्रॉक्सिमेट आइडिया चाहिए, अप्रॉक्सिमेट वेवलेंथ निकाल लिए, तो मैं 300 से कैल्कुलेट करने की कोशिश करूँगा, अब आपको पता है है, विलासिटी इकल टू, निउंटू, लेंड़, अब इसके हिसाब से, लेंड़ इकल टू का, वी बै, निउंड आ जाएगा भई, अब लाइट के लिए, निउज होता है, यहाँ पे वी बै, निउज होगे हैं न, अब इसके हिसाब से अगर मैं 20 Hz को मानकर wavelength calculate करता हूँ रही निकालनी है न तो V by new इसको चल 300 ले ले और इसको new को कितना रख रहा हूँ फिर मैं 20 रख रहा हूँ ठीक है velocity by frequency 20 Hz है न भाई 20 रख ली 330 की जट 300 ले लिया मैंने कोई दिक्कत नहीं है 15 मिट्र आ गई यार और अगर दूसरा एंड ले लूँ स्पीड तो चल 300 ही रखूंगा और इसकी जगह 20 हजार रख लेते हैं तो यह कितनी आ गई 15 इंटू 10 की पावर माइनस 3 आ गई ठीक है 15 तो आ नहीं थी भाई यह ले 15 तो आ नहीं थी 10 की पावर माइनस 3 मीटर है यार यह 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 इसको मैं 1.5 इंटू 10 पावर माइनस 2 मीटर है यह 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 इसको 1.5 सन्टी मीटर है यह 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 यारी कि जो वेवलेंथ है साउंड की कितनी आ गई देट सेंटी मीटर से 15 मीटर तक ठीक है चाहती है तो कहने का मतलब क्या हुआ है sound wave की जो wavelength है approximately centimeter to meters में आ रही है उसका जो order है na order of wavelength और sound wave वो आ रही है देख meter centimeter में और day to day life वाले जो obstacles हैं वो भी किसमें meter centimeter में sound waves के लिए तो वो जो diffraction वाली condition है कि wavelength जो अबस्टेकल या aperture के size के comparable होनी चीए तो sound wave के लिए तो बहुत बढ़िया match करके यार day to day life का जो obstacle है उसका size तो meter centimeter में चलना है nanometer में थोड़ी चलना है meter centimeter में चलना है और इसकी wavelength भी किसमें meter centimeter में है भाया note कर ले note ये कर ले कि जो sound wave है sound waves उसमें ये जो essential condition है na diffraction वाली essential condition for diffraction बहुत बढ़िया match हो जाती है बहुत बढ़िया condition मैश्ड वाली सिती है और उसके कारण इसकी बड़ी जबर्जस्त डाफ्रेक्शन होती है मतलब sound waves की day to day life में बड़ी जबर्जस्त वाली डाफ्रेक्शन होती है question आता है why sound waves diffract जबर्जस्त in day to day observations and light waves not sound wave की diffraction इतनी क्यों होती है light wave की क्यों नहीं होती है तो कारण बताओ कि जी ऐसे ऐसे sound wave की जो wavelength है वो centimeter से meter पर पाई जाती है और जो day to day life का obstacle है वो भी centimeter to meter पाई जाता है condition बड़ी जबर्जस्त मैच होती है इसलिए फिर diffraction भी जबर्जस्त होनी है लेकिन light wave की जो wavelength है वो तो nanometer में है और obstacle के जो साइज है day to day life की वो centimeter to meter है तो day to day life में यानि आम तो पर डैफ्रेक्शन ओव लाइट तो होनी है बहुत कम होनी है इसको इग्नोर करकी चलते हैं हमने तो पढ़ना है diffraction of light ही तो पढ़ेंगी लेकिन वैसे diffraction effect काफी हद तक इग्नोर किया जाता है light का ओके तो एक ये भी question ही लिख लो कि why sound waves diffract more as compared to light waves in day to day observation उसका कारण में ने बता दिया because condition match वाली स्थिती है भाई imagine कर कि तू एक गली में जा रहा है ठीक है जी अब सामने से ले बना कर दिखाते हैं को दो एक्जाम्पल दूंगा ये मालने अगा अगली है भाई कोई अब आके से बंद भी हो सकती है ठीक है यहां से तो बंद ही है ये से दिये मालने अब यहां से कोई बन्दों का रहा है कि और यहां से तू आ रहा है भी ठीक है नी यह यह आरहा है B है डेड़ेंड है ब्लैंड है की निगल सिखाते हैं विट दरीविंग सिखाते हैं जर एक एक स्कूटर चलाने शिखाया उगा मोटर सेकल साउगी तो बहो है तो ओर र Tá yellow Twitter चरूड देंगे मोड अगर बंदा कंट्रोल कर लेता है और एक डम टर नहीं लेता तो रूल यार इधर से हॉन जै मोड आने से पहले हॉन दे नहीं होना अगर ब्लाइंड बोड़ है कुछ दिखनी रहा दिखनी रहा काहां दिख रहा है अगर इसे तो बंद है न तो साउंड वेवर यहां से प्रोड्यूस की जातीं है अब साउंड वेव जो है भाई बंदा यहां पर रहा है आए यहां से आही दे कुछ तो रिफ्लेक्ट होके भी आएंगी अगर रिफ्लेक्शन नहीं भी होगी नहीं भी हो रही होती reflection तो भी sound wave भी तक पहुँचेंगी यह वाला बलेगा tt और यहां तक भी पहुँचेंगी यह भी बोलेगा tt इसकी यहां तक पहुँचेंगी पता लग जागा tt हो रही है ध्यान से cross करना इसको तो भीया reason यह है अगर reflection नहीं भी हो रही है भाई यागर reflection का कोई सादन नहीं है तो भी यहां से sound यहां तक पहुँचता है by rule sound को किदर जाना चाहिए था सीधा जाना चाहिए था आगे मैं बोल रहा हूँ reflection वाला भी कोई सादन नहीं है तो भी यहां तक sound बढ़िया से पहुँच जाता है वो इसलिए पहुँच जाता है क्यूंकि diffraction हो जाती है end पे इसकी क्या हो जानी है diffraction हो जानी है sound वे बड़ा जबर्दस diffract करता है भाई वो पहुँचेगा अगर दिन का समय हो दिन का समय बोल रहा है अब इसकी इसके उपर जो light पढ़ रही है लेकिन वो diffract होके light यहाँ इसको देखने के लिए इसको देखने के लिए बंदे को यहाँ होना पड़ेगा इसको थोड़ी दिखेगा जब तक यह mode पे नहीं पहुँचेगा तब तक नहीं दिखेगा उसका कारण यह है कि light rays जो होती है वो diffract करके नहीं पहुच पाती है यहाँ तक light diffract करकर नहीं पहुच पाती sound wave वड़ी जबर मैं कहा रहा हूं कि भाई तेरे मुणने से पहले sound wave पूरी की पूरी बुढ़ जाएंगी अकर तुने टीडी मार जी तो तो यह एक एक एक्जामपल है कि sound waves बहुत ज़्यादा क्या होती है diffract होती है एक और एक्जामपल लो फिर एक्जामपल दूसरा ले लो कि मान लेते हैं कि भाई दो भाई थे पहले कठे रहते थे बाद में क्या हुआ यार शादियां हो गई बीवी आ गई बच्चे आ गई बच्चे तो आनी थे बटवारा हो गया ठीक है क्या कर लिया इन्होंने घर का बटवारा कर लिया घर के बीच ओ बीच दिवार आ गई दिलों में दूर यह आ गई तो फिजिकली भी दूर यह आ गई यह दिवार कर लिए ये इनका घर, ये उनका घर, ये आंगने इनका, ठीक है, उपर से चल, फिर भी अभी, उपन है, अब इनोंने, अगर, इनोंने, ये A वालोंने, ये B वाले हैं, यहां पर मानले, कोई सोर्स ओफ, लाइट लगा रखा है, ठीक है जी, अब अगर ये शाम को अपना, ये बल्ब है भाई, अगर ये शाम को अपना बल्ब, क्या करें, आउन करें, मालो, उपर से ओपन है, आंगन अभी है, आंगन, ये बल्ब है, अगर इनोंने अपना बल्ब आउन किया, मालो, तो ये रात को अगर ये बल्ब आउन करेंगे, तो देखो परोशियों को, पतल लग गाइगा कि इन्होंने बपाउन कर दिया पता दो लगी जाएगा है एक तो ये मलब की जो लाइट कहीं से रिफ्लीक्ट हो के पहुंचेगी और थोड़ी बहुत इप दिफ्रैक्षीन से बीप चाएगी इध्र जारी थी लाइट इधर जा थी यार इस एज से कुछ रेज तो डैफरेक्ट होंगी रात को अगर प्रोडोशी बल्ब जला दे भाई अगर हमें उसकी लाइट का को बहुत जादा फायदा नहीं होगा लेकिन पता तो लगी जाएगा उन्होंने बल्ब जला दिए यह भी जलाने के लिए अब अभी जलात दोरों के ले भी उन्होंने जला लिया चलो उसी से अपना काम चल जाएगा और विजली बचेगी तो अपना बल्ब तो लगाने पड़ेगा जलाने पड़ेगा हां पता जरूर लग जाता है किया उदर बल्ब जल गया क्योंकि कुछ रेज तो पहुंशती है कुछ की डैफ यह भी है ठीक है जी है तो भाई देख लेकिन बोल चल नहीं है आपस में बीवियों ने मत मारक किये भाईयों की तो आपस में बोल चल नहीं है अब मानलो भाई इनके बच्चे कहां बड़े हैं अभी बड़े करते हैं और बड़े करते हैं आंगन में और स्पीकर लगा ले और अपना मज़े लेने लग जाते हैं अब इनको बुलाया तो है नहीं है अब यह जब यह अपनी लाइट ऑन करते हैं तब तो इसका कोई खास यूज यहां तक होता नहीं है पहुंचती नहीं जाता लाइट लेकिन जब इन्होंने यह साउंड जिस्टम लगा दिया यहां कि नॉर्मल होती है गरों में बड़े वाले स्पीकर वो लगा के अपना बड़े बड़े मना रहे हैं तो यह यह वाले तो ठीक है इंजोई करी रहे हैं ठीक है यह वाले तो भाई इंजोई करी रहे हैं साउंड वेब्स डैफ्रेक्ट होकर इधर भी इतनी पहुंच जाएं कि भाई अब ये पड़ाई लिखाई तो कर नहीं सकते हैं बीच में दिवार हैं फिर भी साउंड वेव यहां पर खूब सारी पहुंचेंगी हां अगर इंजॉय करना चाहें तो ये भी कि सारा परवाद कर सकते हैं मियां भीवी और उनके दो बच्चे कहते हैं जण भी बुलाया तो है नहीं कोई चकर नहीं है अपको यह हीं पर क्या करते हैं इंजॉय करते हैं तो पॉंट यह light wave भी पहुँचते होंगी थोड़ी पहुँचती है diffraction बहुत कम होती है लेकिन sound wave की diffraction बहुत बहुत जादा होती है current condition properly क्या हो जाती है match हो जाती है condition properly match हो जाती है तो अभी ते क्यार जो भी हमने बात की उसमें निकल कर क्या आया है निकल कर बस ये आया है कि जी diffraction क्या है पहली बाग definition diffraction क्या है जी bending of light at sharp edges bending of light at sharp edges is called diffraction ओके दूसरे नंबर पर हमने बोला कि diffraction को observe करने की या बढ़िया से diffraction करवाने की essential condition क्या है what is the essential condition उसमें बोला कि भी या order क्या करना चाहिए आपस में मैच कर जाना चाहिए किसका order उधर wavelength का order और उधर obstacle के size का order फिर तीसरी बात हमने की है कि जी day to day life में sound wave diffract क्यों करती है ज्यादा और light wave क्यों नहीं ज्यादा कर पाती तो उसका कारण है कि light wave के case में there is mismatching of essential condition day to day life के हिसाब से अगर obstacle का size nanometer, micrometer का हो तो तो diffraction दे को होती है फिर बढ़िया होती है तब ही edges पे ही करवाते हैं diffraction और sound wave की क्यों होती है क्योंकि condition match कर जाती है बाकि एक्जामपल इदर उदर के हमने दे ही दिये अब इसके बाद बेटा हम आजाएंगे अपने main topic पे diffraction कही तरह की होती है कही तरह की study करनी पड़ती है लेकिन slabers में एक ही है diffraction at single slit okay slabers में एक ही है अपने diffraction at single slit आज हम उसकी थोड़ी सी introduction वगरा ही देंगे उसके बाद क्लोज कर देंगे क्योंकि उसको फिर पूरे को cover-up करना पड़ेगा एक ही बार में तो आज introduction ही उसकी देंगे थोड़ा बहुता 15 कि मिनट और लगाते हैं diffraction at single slit के है वो cover-up करके फिर हम आज की बात को close कर देंगे और next lecture यह नहीं कर ली आ जाएगा आपका lecture उसमें फिर diffraction at single slit बस अपने पास slabers में वो diffraction at single slit ही है उसको हम cover-up कर देंगे numericals भी उस पर बेस फिर बनते होते हैं अच्छा पटा अगली बात हमने बेसिकली मैंने बोला क्या study करना है diffraction at single slit उसकी पर थोड़ी सी बात करने की कोशिश करेंगे अगर हम बात करें बेटे diffraction की तो diffraction को न वैसे कुछ नहीं इस पर आता आता नहीं कोशिशन फिर भी चल बात करें लेते हैं diffraction को दो पार्ट में बाटते हैं एक जिसको कहते हैं यार फ्रेनल डैफ्रेक्शन सांटीस के नाम है भाई और दूसरे को फ्रान होफर डैफ्रेक्शन फ्रेनल फ्रान होफर मालो हमने diffraction study करनी है अगर diffraction हमने study करनी है तो यहार हमारे पास एक obstacle होगा ठीक है main तो obstacle यह aperture चाहिए उसके बाद एक source of light होगा और diffraction कैसी हो रही है क्या नहीं हो रहा है उसके लिए screen होगा तो तीन चीज़ी चाहिए ना एक चाहिए obstacle यह aperture एक चाहिए source of light एक चाहिए screen तो frenal diffraction is also known as near field near field near field मतलब यह अगर aperture है तो इसमें जो source है वो भी near होगा near मतलब को बहुत ज़्यादा दूरी पर नहीं होगा और जो screen है वो भी near होगा source as well as screen both are at finite distances ठीक है normal distance पे front of a reflection जो है it is also known as far field diffraction it is also known as far field diffraction far field का मतलब कि जो source है वो भी बहुत दूर होगा और जो screen है वो भी बहुत दूर होगा मतलब obstacle तक जो source है light आ रही है बहुत दूर से आ रही है हम मानके चलेंगे infinite distance या रही है infinity से पैरल रही है और जब diffraction हो जा रही है तो diffraction होने के बाद जो raise जा रही है वो भी बहुत दूर जा रही है यानि अप टू infinity जा रही है तो फ्रैनल डाफ्रेक्शन वो है जिसमें source as well as screen obstacle से finite distance पर है और फ्राण आफ़र डाफ्रेक्शन वो है जिसमें source as well as screen obstacle से infinite distance पर है यानि very large distance पर है फ्रैनल फ्राण आफ़र के terms में इतनी ही बाद ठीक है मैंने बोला कोशन वोशन नहीं आता है इस पर फिर भी ये idea होना चाहिए फ्रैनल फ्राण आफ़र का मतलब क्या है फ्राण आफ़र मतलब far field फ्रैनल मतलब near field अब अगली बाद कि जो मैं बोल रहा हूँ हमने क्या पढ़ने diffraction at यार हमने एक ही पढ़नी है at single slit slit का मतलब ही होता है slit का मतलब हमारे लिए यहां पर क्या हो गया aperture हो गया मतलब वो portion जहां से light pass हो जाएगी उसकों क्या कह देंगे slit कह देंगे slit मतलब उसमें यंग्स में बोलते हैं ना यंग्स double slit experiment slit मतलब वो दो portion जहां से light आश रकती है तो diffraction at single slit हमने पढ़ने है point यह है कि diffraction at single slit जो है वो किस category में आएगी फ्राउनोफर की category में आएगी यानि far field के category में आएगी तो हम जो पढ़ने जा रहे है diffraction at single slit आज नहीं पढ़ेंगे आज बस थोड़ा डायग्राम समझाओंगा बाकि main बाते next class में जाएगी तो जो diffraction at single slit है मेरे भाई किस category में आएगी फ्राउनोफर की category में आएगी यानि far field यानि source भी infinity पर रखने और screen भी infinity पर रखने अब अगली बात यह है यार कि source भी infinity पर screen भी infinity पर लेकिन भीया हमें study तो lab condition में करना है न तो हम infinity वाली situation create कर देंगे हम diffraction single split में हमें source कहा चाहिए infinity पर चाहिए screen भी कहा चाहिए infinity पर चाहिए तो हम क्या करेंगे situation ऐसे create कर देंगे कि source infinity पर हो लेकिन फिर भी उसको observe करने का कुछ ना कुछ वही बात युगाड तो लगा ही लेंगे न तो diffractionate single slit में जो diagram आपका बनेगा बड़ा important diagram है भाई सबसे पहले जो बनेगे slit ठीक है जी यह slit होगी slit की बकाइदा इतनी बड़ी नहीं होती वो तो फिर हमने अब show करना न तो ओके तो situation ही है कि बटा यह जो A, B है ना A, B यह अपनी क्या है slit है slit जहांसे diffraction होनी है A, B इकल टू D यह किसका diagram बनाए जा रहा है पिटा diffraction है single slit का अच्छा अच्छा आर्टिकल है कई बाते आ नहीं है उसका diagram थोड़ा से explain कर रहा हूँ ओके तो A, B अपनी slit है ठीक है जी A, B होगी जी slit अगली बाब कि source of light चाहिए अच्छा source of light infinity से चाहिए क्योंकि हमने बोला Fraunhofer का example है अब infinity से आने वाली raise मतलब parallel raise होती है तो infinity से आने वाली raise parallel है लेकिन मैंने study तो यार lab में करने ना तो मैं situation कुछ ऐसी create करूँगा कि यार मैं लूँगा तो point source ही ठीक है जी लेंगे तो हम point source ही यह source of light है लेकिन इसके सामने नहीं यार एक convex lens लगा देंगे और यह जो source of light है उसको इसके focus पे रख देंगे अब जब focus पे रखेंगे तो यह क्या करेगा raise को parallel कर देगा ना focus से आने वाली raise क्या हो जाती है फिर parallel हो जाती है तो हमने parallel raise create कर दी यानि slit को तो लग रहा है कि जैसे raise कहां से आ रही है infinity से आ रही है और कहीं कि lab infinity से आ गई तो front of our defraction करते है हमने situation ऐसी create कर दी कि lens का use किया lens का यहाँ पर defraction के लिए कोई use नहीं है हमने तो बस situation ऐसी create करने थी कि slit को लगे कि raise बहुत दूर से आ रही है यानि infinity से आ रही है infinite से आती हुई raise parallel शो करते होते हैं इसलिए हमें parallel raise से यह थी तो उसके लिए हमने क्या जुगाड लगाया हमने knowledge यूज कर ली कि या इंफिनिटी से raise यानि parallel वाली raise चाहिए lens लगा देते हैं lens अपने अप parallel कर लेगा source को focus पर रख देते हैं तो चलो front offer का हमें कह चाहिए था infinity से आती हुई raise वो create होगी अब ठीक है यहां से raise पहुंचेंगी edges पर defraction भी होगी edge पर क्या होनी है raise की defraction होनी है वो भी होगी लेकिन defraction होने के बाद यह raise फिर से किस तरफ जाएंगी infinity की तरफ जाएंगी अब कुछ raise तो देख सीधी भी निकलती है तो सीधी तो जानी थी कुछ raise तो सीधी भी जाएंगी न लेकिन कुछ raise बेटा जी यहां पर edge पर क्या हो जाएंगी defract हो जाएंगी यह defract हो गई ओके देख उपर भी defract होती है नीचे भी defract होती है उपर की और भी होती है नीचे की और भी होती है अब हमने एक तरफ शो कर दिया यहां उपर शो कर लो यहां किदर शो कर लो नीचे शो कर लो तो हमने एक तरफ शो कर दिया वो भी मान लो ये कितने एंगल पर डैफरेक्ट होती है थीटा एंगल पर डैफरेक्ट हो गई ये एंगल थीटा मान लेंगे ठीक है जी इस एंगल को क्या मान लेंगे थीटा मान लेंगे चलो मान लिया अब पेटा ये डैफरेक्ट हो गई डैफ्रेक्ट होने के बाद या कुछ सीधी भी निकलेंगे न ये फिर से किस तरफ जा रही है इंफिनिटी के और जा रही है अब इंफिनिटी के और जा रही है इंफिनिटी से आ रही है डैफ्रेक्ट होके भी इंफिनिटी पे जा रही है तो defractionate single state defraction oh sorry defractionate single state front offer का example हो गया front offer defraction हो रही है लेकिन भाई मुझे observe तो करना है यहां तो जुगाड लगा लिया था infinity तक provide कर दी थी अब आगे infinity तक जाती हुए raise को screen पर भी तो लेना है अब उसके लिए फिर से क्या करेंगे फिर से एक lens लगा देंगे भाया source से आने वाली raise को इसने parallel किया तो parallel को फिर से कठी करवा देती है उसके लिए फिर से इसके आगे एक दूसरा lens लगा देती है तो यहां पर बेटा जी एक दूसरा convex lens लग जाएगा ठीक है जी वो क्या करेगा सामने यह converge कर देता है और जो source से आ रही है उसको parallel कर देता है focus से आ रही है उनको parallel कर देता है तो अब इस पर parallel ray पड़ रही है न इसने इनको क्या कर देना है converge कर देना है जो तो बिलकुल सीधा आ रही है देख बिलकुल सीधा आने वाली को वो center पे focus करवा देगा अपने ठीक है जी जो सीधा आ रही थी वो तो पहुंच की मालने center पर और ये जो है करेगा इनको भी converge लेकिन कहीं और कर देगा ये मालने इसने इस जगह पर इनको क्या कर दिया converge कर दिया अब ये जो भी है screen तक पहुंच की screen पर क्या बनेगा उसको क्या कर लेंगे हम study कर लेंगे screen पर क्या बना pattern बना वो मैंने बोला लंबा कीचे का तो इसलिए अगली बात पर याएंगे तो ये आर आपका youngs, sorry defractionate, youngs double slit तो हो गया भाई, याद आता रहता है defractionate single slit का ये basic diagram होगा, इसको इतने कोई बनाने की practice कर लो भाई ये बनता नहीं है, मुश्किल है logically बनाना पड़ता है, पहले slit बनाओ, A, B जो है उसको D बोला करेंगे ठीक है, A, B जो है ये width of the slit है, इसको क्या बोला करेंगे, D बोला करेंगे, जैसे Y डियास ही चलता रहा, वैसे ये भी अब चलेगा ओके, इस lens का क्या काम है भाई ये parallel raise प्रोवाइड करना इस lens का क्या काम है, उन parallel raise को फिर से focus कर देना ये center of the screen माने जाएगा, ये हमारा point of observation होगा ठीक है, आगे चलकर हमें पी तक पहुंचने वाली जो raise है दो raise है, पी तक पहुंचने वाली एक A से पहुंची है, एक B से पहुंची है दोनों के बीच में difference दिख रहा है आपको, नीचे वाली ने ज़्यादा distance कवर किया है, उपर वाली ने कम किया हुआ है तो पी पहुंचने वाली raise में face difference आ गया है जिसके कारण देखना पड़ेगा constructive हो है, destructive हो है, क्या चीज आ रही है वो सब मैंने बोला कल पे लेकिन diagram complete कर दूँ तो हमें पी तक पहुंचने वाली जो A से पहुंची raise है या जो B से पहुंची raise है, उनके बीच का face difference चीज होगा उसके लिए हम पहले path difference निकालेंगे तो उसके लिए हम इसको perpendicular डालेंगे यहां पर, इस point को क्या मानेंगे N मान लेंगे जी, ओके geometry लगाएंगे, अब अपने हम लगा ना geometry अगर यह angle theta है, तो थोड़ी geometry लगाओगे, तो यह angle क्या आजाएगा theta आजाएगा, अब इस triangle में, इस triangle में, intringle A N B अगर आप देखते हो ध्यान से Pythagoras लगा नहीं है sin theta equal to sin theta is equal to perpendicular perpendicular क्या है A N नहीं angle के सामने वाला perpendicular होता है angle के सामने वाला क्या होता है perpendicular होता है तो छोटू सा जो triangle है उसका यह angle theta है theta के सामने वाला perpendicular है perpendicular यानि B N के नीचे hypotenuse 90 degree के सामने वाला क्या होता है hypotenuse sin theta perpendicular यानि B N hypotenuse यानि D तो बेटा यहां से BN equal to क्या आएगा D sin theta याद रखना है यह बार बार होगा बहुत दुबार आएगा diagram है कल दुबारा बनाऊँगा लेकिन diffractionate single slit का एक बार तो diagram मैंने समझाई दिया न तो कल दुबारा बन जाएगा तो BN equal to D sin theta याद रखना है हमेशा यह diagram बनेगा ऐसे करके होगा यह BN equal to D sin theta होगा तो point P तक जो rays पहुंची है A से पहुंची है और B से पहुंची है A से जो ray पहुंची है देख उसने और B से जो पहुंची है थोड़ा distance का फरक है कितना फरक है यह BN का ही फरक होता है BN का फरक ही मानने तो जो BN पात difference माना जाएगा BN will be the part difference part difference को X से डेनोट करेंगे X equal to BN equal to D sin theta भही आप part difference equal to D sin theta आज यहीं पे खतम कर रहा हूँ diagram का यूज करना है लेकिन चलो diffractionate single street का diagram मैंने कर दिया इसको diagram को एक दो बार बनाने की practice कर लो point P पर पहुंचते पहुंचते जो दो rays diffract हो के पहुंची है उनके बीच में part difference कितना आएगा D sin theta याद कर लो part difference इस D sin theta बाकि अब इसका use क्या है वो कल देखेंगे अभी हम इसको क्या करने जा रहे है close करने जा रहे हैं वहना दो गंटे का lecture हो जाएगा दो कभी क्या धाई का हो जाएगा सारी पूरी बात कराने लग जाओ तो तो इसकी पूरी study कल पे डाल दी बेटा हमने अभी तक क्या किया diffraction की definition diffraction की essential condition sound wave diffraction जादा क्यों करती है और light wave day to day life में क्यों नहीं करती है वो देख लिया फिर फ्रेनल देख लिया front offer देख लिया diffractionist single slit हमारा सबसे main topic है उसी पे पूरा concentrate करने है जिसके हमने थोड़ी सी introduction या diffractionist single slit का कम से कम diagram तो देख लिया तो आज के लिए भाई इतना ही है अभी आप लोगों से इजाज़त लेते हैं हमारा साथ जुणने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद thank you very much मिलते हैं ब्रेक के बात